हलो गाइज वेलकम बैक टू राइजर टैलेंट यूटूब चैनल एक बार फिर से आपसे भी का स्वागत है और आज के इस वीडियो में में बहुत ही इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन शेयर करने वाले से आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर यहाँ पर जेए मैं 2021 स्कैम का भांड़ा फोर्ड हो चूका है जी हां बहुत बड़ा एक स्कैम हुआ है इसमें पूर्ए वीडियो के एंड तक पूरा देखना आपको वीडियो अच्छा जिन बच्चे के पास इए वीडियो पहुँचा आँ उन्हों ने भी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि इस पर्टिकूलर टॉपिक के उपर आप और क्या वीडियो देखना चाते हैं उस पे भी हम वीडियो जरूर बनाएंगे हमारी पूरी टीम इस पे काम कर रही है तो जी हाँ जेए में 2021 का भांड़ा पोड हो चुका है किस तरीके से यह स्कैम होता था उसके बारे में आपको बताऊँगा कि स्कैम क्या था अब उस पूरे सेंटर वहां के लोग लोगों को खरीद लिया गया था तो जब वह बच्चा उस सेंटर पर जाता था तो उसका जो सिस्टम सिस्टम पर ऑनलाइन एक्जाम दे रहा है उसको पूरा का पूरा जो है रिमोट एक्सेस पर लेकर वहां पर कुछ प्रफेशनल जो लक्स से बैठे थे रिमोट एक्सिस पे लेकर वो प्रोफेशनल्स जो है उस एक्जाम को सॉल करते थे अच्छा यहां पर थोड़ी सी बच्चे को एक्टिंग भी करना सिखाए गई जैसे हम लोग आपके सामें करते हैं वैसे बच्चे को सिखाए गई एक्टिंग करना कि यहां पर वो बच्चा उस एक्जाम को सॉल नहीं कर रहा है तो इतना थोड़ा बहुत इंस्ट्रक्शन दिया गया इस तरीके से पूरा स्कैम चला इसमें जैसे की सोनी पत का नाम निकल के आ रहा है और भी बहुत सारे सेंटर में ली हरेना के सेंटर जो है जा रहा थे इसम स्कैम में बुरे शामिल है अब यहां पर सवाल यह उड़ता कि यह तो इस बार पकड़ में आए क्या पता यह 2020 में यह इसके पहले वाली शिफ्ट में भी यह स्कैम हुआ हो तो फिर क्या करना चाहिए सर हमारे ओपर क्या इंपक्ट पड़ेगा हमने जिन बच्चे ने जिस अपना एक्जाम बिल्कुल प्रॉपरली दिया है प्रॉपरली प्रिपरेशन की है उसके लिए बहुत ही बड़ा एक डी मोटिवेशन हो जाएगा क्योंकि अगर अच्छा स्कोर लेके आ गया एक्जाम दुबारा होता है तो क्या पता सेकिंड वाले दूसरे अटेम्ट में अच्छा स्कोर नहीं ला पाई यही उसका बेस्ट स्कोर रहा हो जो पिछली कई अटेम्ट से हो देता आ रहा हो तो उन बच्चों के लिए तो मैं यहीं नहीं कहता हूँ कि एक्जाम को दुबारा कराना चीए लेकिन हाँ उस शिफ्ट के और उससे पहले वाली शिफ्ट प हैं इसका बच्चे जिनके स्कोर में अब्रण चीज आया है उनका री इविलूशन होना चीए तो हम यहां पर यह कहता है की री इव लूशन होना चीए इसका बच्चन पढ़ने वाला है है कि हो सकता है इस पूरे प्रॉसेस में आपको रिजल्ट थोड़ा देर से आ जाए रिजल्ट आएगा जरूर जिस बच्चे ने मेहनत किया हम उनके साथ में खड़े हुए है बहुत सारे यूटूबर्स बहुत सारे जो अलग कंपनीज एट्टेक कंपनीज उस पर वीडियो बनाया है वो सपोर्ड में आई है और अब तो काफी सपोर्ड मिल रहा है इसको तो ह जिन बच्चों को सजा मिलेगी जिन बच्चों ने किया है इस पूरे रैकेट का भंड़ वोड़ तो ही चुका है जो भी लोग यह रैकेट चला रहे थे उनको भी सजा मिलेगी लेकिन इसमें जिन बच्चों ने अपना एक्जाम दिया है उनका रिजल्ट आने में थोड़ revolution होना चीए उसके लिए यहां पर एक हैस्टेग चलाए गया है हैस्टेग रिवेल जेई में 2020 इस हैस्टेग पर जाएंगे और इस पर सपोर्ट करेंगे इस हैस्टेग को जितना ज्यादा हो सके करें इस वीडियो को भी जितना ज्यादा हो सके आप शेयर करें ये वीडियो ट्रेंडिंग में चलना चीए ताकि हर बच्चा जो है इस revolution के सपोर्ट में है और लोग काफी सारे वीडियो आपको देखने को मिलेंगे तो इस हैस्टेग को बिल्कुल जॉइन करिए हम आप दुक्सान नहों यही हमारा मेन मोटिव है और जिन बच्चों ने गलत किया है शॉटकट लिया है उनको सजा मिलनी चीए मैं यही नहीं कह रहा कि उनको बिल्कुल ही कभी भी एक्जाम देनी सकते है ऐसा नहीं करना चीए लेकिन इस पर्टिकुलर एक्जाम से उनको डिस्क पर यहां पर एक बहुत ही अच्छी ख़बर हाँ एक यूस सप्राइज हम लेके आए आपके लिए लेकिन उस वीडियो में नहीं इस चैनल पर बने रहेंगे इस वीडियो को जिता हो सके शेर करेंगे आगे आने वाले वीडियो में आज इकी दिन कुछ वीडियो आने वाल के इस चैनल पर मेरे साथ में दुबारा आने वालो हूं अगले वीडियो में बहुत सारे सप्राइज लेकर तो देट से आल तिल दैन कीप वाचिंग कीप लर्निंग थैंक यू वेरी मॉच बेस्ट ओव लक